आप देख रहे हैं JAI BHARAT TV. Uttarakhand की राजधानी देहरादून में हुई स्पोर्ट्स फॉर ऑल चैंपियनशिप 2022 का शानदार समापन हो गया है। आपको बता दें कि पूरे देहरादून से इस चैंपियनशिप में 213 स्कूलों ने हिस्सा लिया था, जिसमें सबसे आगे रहा उत्तराखंड के हरिद्वार में स्थित पतंजलि गुरुकुल। जी हां, पतंजलि गुरुकुल को बेस्ट स्कूल के खिताब से नवाजा गया। आपको बता दें कि इस चैंपियनशिप में पतंजलि गुरुकुलम ने 571 अंक बटोरे, जिसमें उन्होंने 56 स्वर्ण, 54 रजत और 48 कांस्य अर्जित किए। कड़े मुकाबलों के बीच पतंजलि गुरुकुल के छात्रों ने यह साबित कर दिया कि उनसे बेहतर कोई नहीं है, जिसके बाद पूरी टीम उत्साहित है। साथ ही कॉलेज के प्राचार्य भी बेहद खुश दिखे और उन्होंने बताया कि ये तो अभी शुरुआत है।
स्पोर्ट्स फॉर ऑल चैंपियनशिप का एक शानदार आगाज जहां हुआ था, एक शानदार समापन भी हुआ है आज। और ओवरऑल स्पोर्ट्स ट्रॉफी की अगर बात करें तो एक ऐसे गुरुकुल के नाम आई है जो पतंजलि गुरुकुल के नाम से प्रसिद्ध है। और पतंजलि गुरुकुल के बच्चों ने ये कर दिखाया है कि स्पोर्ट्स में भी वो नंबर 1 है। इसीलिए तो ओवरऑल ट्रॉफी और ओवरऑल गोल्ड जो मिला है वो पतंजलि गुरुकुल को मिला है। ऐसे में हमारे साथ हैं पतंजलि गुरुकुल के जो है प्रिंसिपल हैं, प्राचार्य हैं और जो स्पोर्ट्स कोच हैं उनके। आइए उनसे बात करते हैं, उनकी इस उपलब्धि पे सबसे पहले उनको बधाई देंगे। बहुत बहुत बधाई पहले आपको, पतंजलि गुरुकुल ने जो है गोल्ड हासिल किया है और सबसे अव्वल स्कूल बनकर आया है SFA में, वो क्या कहेंगे?
देखिए, ये बच्चे यूँ तो कहने के लिए गुरुकुल के हैं, पर हम विद एफिलिएशन हम जो है एक इंस्टीट्यूशन रन करते हैं जहाँ नर्सरी टू 10th class इस समय चल रही है। हमारी यूनिवर्सिटी अलग चलती है, पर इस दौरान हमने फर्स्ट टाइम किसी कंपटीशन में पार्टिसिपेट कराया है बच्चों को, तो इनका जो परफॉर्मेंस है उसे देख करके देखिए दिल तो खुश है ही।
अच्छा, बच्चों ने क्या इसीलिए जो है सबसे आगे निकल कर आए हैं बच्चे। बच्चों से खुद जानेंगे कैसा लग रहा है आज गोल्ड जीत कर आप,
पहली बार हम लोग खेलने आए हैं कोई स्पोर्ट गेम में और वो भी इतने कम प्रैक्टिस में जीत गए हैं, तो अच्छा ही लग रहा है।
आप क्या कहेंगे?
बहुत अच्छा लग रहा है।
हमारी तो उम्मीद से बढ़ के ये है जी विजय, हम एक ज़िंदगी में कभी भूल नहीं सकते इस विजय को।
पहली बार ये बताइए आचार्य जी, पहली बार निकलना और एक ऐसे लेवल का जो है परफॉर्मेंस देना बच्चों की तरफ से, आपको लगता है कि ये बच्चे आगे आने वाले स्पोर्ट्स के लिए तैयार हैं और इन्हीं बच्चों में से कोई होगा जो ओलंपिक्स जीतेगा, बड़े खेलों में जो है गोल्ड लेकर आएगा?
देखिए, ये हमारी पूरी उम्मीद है, because ये कोई वन टाइम परफॉर्मेंस नहीं है, ये वन टाइम इनका कोई शेड्यूल नहीं है। बच्चे सुबह 4 बजे से लेकर के रात के 9-10 बजे तक इनका एक शेड्यूल होता है प्रॉपर, उसमें ढाल करके इन बच्चों को इवन सिर्फ आप स्पोर्ट्स के लिए देख रहे हैं, अभी ये स्पोर्ट्स की ड्रेस में है, इनका जो गेटअप है यदि उस समय अपनी यूनिफॉर्म में होंगे तो आप कहेंगे कोई शास्त्री है, कोई वेद का पंडित है। इस तरह की भाषा, इस तरह की लैंग्वेज आप इनके लिए प्रयोग कर सकेंगे। लगभग हमारे पास 1000 बच्चे हैं पतंजलि गुरुकुलम में जो स्टडी कर रहे हैं इस समय, उनमें से लगभग 500 बच्चों को गीता कंठस्थ है।
आपको बता दें कि 213 स्कूलों के बीच तीसरा स्थान महाराणा प्रताप स्पोर्ट्स कॉलेज को रहा, जिसने 34 स्वर्ण, 27 रजत और 16 कांस्य पदक प्राप्त किए। वहीं सोशल बलूनी पब्लिक स्कूल इस पूरे टूर्नामेंट में तीसरे नंबर पर रहा, जिसने 287 अंक बटोरे और पदक तालिका में 32 स्वर्ण, 27 रजत और 25 कांस्य अपने नाम किए।
इवेंट जब होता है देहरादून में पहली बार हुआ तो यहाँ कैसा लग रहा है?
बहुत बढ़िया, फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है एंड ग्रेट, बहुत बढ़िया।
ऐसा लगता है कि ऐसे इवेंट और होने चाहिए ताकि
जरूर जरूर जरूर। कंपटीशन लेवल यहाँ आके पता लगा बहुत हाई है, लेकिन we won.
लेकिन हम अपने कंपटीशन से
यस सर।
लड़कियों ने किसमें जीता है?
हमने कबड्डी में जीता है।
कैसा लगा कबड्डी में?
बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छी टीम्स आई थी, मजा आया बहुत।
बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा।
अपॉर्चुनिटी है हमारी।
हमें पता चला इसकी सिल्वर की वैल्यू हमें पता चली आज।
सिल्वर अर्न करना इतना भी आसान नहीं है, ये पता चल गया।
हाँ जी।
खो खो में गोल्ड मेडल जीता।
आप दोनों ने?
जी।
कैसा लग रहा है अभी जीत के?
बहुत खुशी हो रही है।
आपको भी?
जी।
कितने सालों से खेल रहे हो आप?
6 महीनों से।
6 महीने से खेल रहे हैं?
जी।
काफी समय हो गया आपको खेलते हुए। किसको हराया आपने?
एक तो टीम थी सेपेंसेस स्कूल की, उसको हरा दिया। फिर दूसरी टीम के साथ होने वाले थे तो वो टीम आई नहीं, डर के मतलब हार गए पहले ही।
आपके डर से वो सामने नहीं आ पाया।
हाँ, तो फिर आज फाइनल हुआ वो सेपेंसेस स्कूल से और हम जीत गए।
रेसलिंग में कांस्य पदक।
कांस्य पदक जीता। अभी कैसा लग रहा है कांस्य पदक जीत के?
बहुत अच्छा लग रहा है।
किसको हरा कर जीते आप कांस्य पदक?
मोंटी जी को, जो हमारे प्रतिभागी थे।
बहुत अच्छा लगा, ऐसे इवेंट और होने चाहिए।
हमारा फर्स्ट मैच था, हम जीते।
किस टीम से था आपका?
हमारा सत्येश्वरी स्कूल।
तो कौन कौन से इवेंट में आपने गोल्ड जीता?
हमने volleyball, basketball, football, badminton doubles, kabaddi,
athletes में एथलेटिक्स।
बाकी एथलेटिक्स। So it was a very good experience for all of us. We learned a lot from this experience and we hope for such opportunities ahead.
कुल मिलाकर ये आयोजन बच्चों के लिए बेहद खास रहा और बच्चे भी इस आयोजन में पार्टिसिपेट कर बेहद खुश दिखाई दिए और उनका कहना है कि ऐसी चैंपियनशिप उत्तराखंड में होती रहनी चाहिए। आपको बता दें कि 213 स्कूलों ने इस चैंपियनशिप में हिस्सा लिया था और करीब 15 दिन तक ये पूरी चैंपियनशिप चली, जिसके बाद इसका शानदार समापन हो गया। JAI BHARAT TV के लिए विवेक रावत की रिपोर्ट।